नमस्कार, तो आज देखिए डेट है 25 जून 2023 और 25 जून को जो था वो इवनिंग सेशन में TET LANGUAGE TEACHER का पेपर जो था वो कंडक्ट किया गया था। ये सेक्शन हमारे पास आप पहुंचा है और ये सेक्शन हमें पारस जी ने सेंड किया है, तो बहुत बहुत धन्यवाद उनका। क्वेश्चन नंबर 121 से जो है अभी हम स्टार्ट करेंगे डिस्कशन। क्वेश्चन नंबर 121 में बोलते हैं who is the current minister of industries in Himachal Pradesh. तो इंडस्ट्रियल मिनिस्टर बताने हैं, गिरिराज पत्रिका से डायरेक्टली जो है वो डिराइव होता है क्वेश्चन। प्रेजेंट टाइम में जो इंडस्ट्रियल मिनिस्टर है वो है हर्षवर्धन चौहान। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, प्रेजेंट टाइम में पूछा गया है। आगे बोलते हैं which of the following is not direct tax. तो बोलते हैं कि आपको अगर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स के बारे में पता है तो आपको पता होना चाहिए कि डायरेक्ट टैक्स जो है इनमें से कौन है और कौन नहीं है। और देखिए नॉट जब पूछा गया है, इनकम टैक्स जो होता है वो डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल है, वेल्थ टैक्स जो होता है वो भी डायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल है, परंतु जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो है वो किसमें आता है, ये इनडायरेक्ट टैक्स का एग्जाम्पल है। तो नॉट जब पूछा गया है तो नॉट डायरेक्ट टैक्स होगा option C GST. GST is indirect tax, ये आपने ध्यान रखना था। 123 में क्या बोलते हैं, बोलते हैं where was the first post office opened in India. तो पहला पोस्ट ऑफिस इंडिया में मुंबई में जो था वो ओपन हुआ था, ऑप्शन सी सही आंसर है। अब देखिए मॉर्निंग सेशन में जो टेट नॉन मेडिकल का पेपर हुआ था ना वो हमने डिस्कस कर लिया है, उसको आप देख सकते हैं अगर आपका अगला वो टेट है या फिर आपको लगता है कि ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। क्वेश्चन नंबर 124 देखिए, बोलते हैं how many mandalas are there in Rigveda. तो ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? ऋग्वेद में जो है वो टोटल 10 मंडल जो है वो आते हैं, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 10 मंडल जो है वो ऋग्वेद में आते हैं। कोई भी करेक्शन किसी भी क्वेश्चन में होती है तो TELEGRAM पर आपको अपडेट करूंगा और साथ में ही कमेंट बॉक्स में भी अपडेट कर दिया जाएगा, परंतु आंसर की आने पर फिर भी ज़रूर चेक करें अगर आपने पेपर दिया है। 125 में क्या बोलते हैं, बोलते हैं when is the world Olympic day celebrated. देखो वर्ल्ड ओलंपिक डे इसी महीने मनाया जाता है, जून के महीने में ही। कब मनाया जाता है? जून के महीने में। दो तारीखें दी गई हैं, 23 जून और 2 जून। तो 23 जून को जो है वो वर्ल्ड ओलंपिक डे जो है वो मनाया जाता है। ये आपने ध्यान रखना था कि वर्ल्ड ओलंपिक डे कब मनाया जाता है। टेट में अगर आप तैयार, टेट की तैयारी कर रहे हैं तो ध्यान रखना कि ये इंपॉर्टेंट डे पढ़ कर जाना, क्योंकि ये पूछे जाते हैं। 126 देखिए, बोलते हैं how many districts were there in Himachal Pradesh till 1966। तो बोलते हैं 1966 तक हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे? 1966 तक हिमाचल प्रदेश में जो था वो 10 जिले हुआ करते थे। ऑप्शन डी सही आंसर है, ऑप्शन डी आपने सही आंसर ध्यान रखना है। हम्पी बोलते हैं किसकी कैपिटल है? तो हम्पी कल परसों की वीडियो उठा के देख लीजिए, विजयनगर एम्पायर के बारे में डिटेल से बात की गई है, तो ऑप्शन सी विजयनगर की ये कैपिटल होती थी हम्पी, ये आपने ध्यान रखना है। बोलते हैं who introduced railway in India. तो इंडिया भारत में रेलवे किसने स्टार्ट की थी? ये लॉर्ड डलहौजी के टाइम में स्टार्ट की गई थी। पहली रेल जो था वो बॉम्बे से थाने के बीच में 1853 में जो था वो चली थी। बहुत बार हम पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। आगे बोलते हैं पंचशील एग्रीमेंट जो था वो क्या हुआ था, किस किस के बीच में हुआ था? तो पंचशील एग्रीमेंट इंडिया और चाइना के बीच में हुआ था। ऑप्शन बी सही आंसर है। इंडिया चाइना के बीच में हुआ था। आपने ध्यान रखना है कि इसमें पाँच एग्रीमेंट जो था वो किए गए थे, पंचशील वहीं से इसका नाम पड़ा था। बलजीत कौर बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश से हैं, बोलते हैं वो कौन से फील्ड से जो है वो जुड़ी हुई है, रिसेंटली चर्चा में थी। तो गिरिराज पत्रिका से डायरेक्टली डिराइव हुआ है क्वेश्चन। हमारी गिरिराज पत्रिका से इस पर बहुत क्वेश्चन डिराइव हुए थे। तो ये माउंटेनियरिंग पर्वतारोहण से जो है वो संबंधित है। अभी जो था हमने डिटेल में इनके बारे में डिस्कस किया था कि सोलन जिले से जो है ये बिलोंग करते हैं, क्यों ये चर्चा में थी वो भी हमने जाना था। आगे बोलते हैं हेडक्वार्टर ऑफ इंटरपोल। तो इंटरपोल का हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में स्थित है। लियोन ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। लियोन इंटरपोल का जो है यहाँ पर हेडक्वार्टर स्थित है। 132 में बोलते हैं who is the current president of Indian National Congress. तो करंट टाइम में पूछा गया है, मल्लिकार्जुन खड़गे चर्चा में रहते हैं। ऑप्शन डी सही आंसर है। तो ये तो बेसिक क्वेश्चन था, वहाँ से करंट अफेयर भी नहीं कहेंगे, जनरल अवेयरनेस कह दीजिए, तो वहाँ से ये कवर हो जाते हैं। 133 देखिए, बिहार का मुख्य जो आदिवासी समूह है वो कौन सा है? तो बिहार में जो मुख्य ट्राइबल ग्रुप है वो संथाल आता है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। संथाल यहाँ का मुख्य ट्राइबल ग्रुप जो है वो है। आगे बोलते हैं कैपिटल ऑफ तेलंगाना स्टेट। तो तेलंगाना स्टेट जो है उसकी कैपिटल कहाँ पर है? हैदराबाद में जो है वो तेलंगाना की कैपिटल है। ऑप्शन ए हैदराबाद तेलंगाना की कैपिटल है। आगे बोलते हैं 135 में Hirakud dam built built on which of the following river. तो बोलते हैं कि हीराकुंड डैम जो है वो कौन सी नदी के ऊपर जो है वो बना हुआ है। हमने हीराकुंड डैम के बारे में बहुत बार पढ़ा है कि ये महानदी के ऊपर जो है वो बना हुआ है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, महानदी के ऊपर बना हुआ है। कौन से स्टेट में स्थित है? उड़ीसा स्टेट में जो है ये स्थित है, ये भी ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं which is the longest national highway of India. तो longest national highway national highway number 44 है। ऑप्शन डी सही आंसर है। National highway number 44 is the longest highway. तो नोट कर लेना इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। आगे बोलते हैं who is the who wrote the book Lajo. तो कितनी बार हमने पढ़ा है कि शांता कुमार जी के द्वारा ये लाजो किताब लिखी गई थी। गलत नहीं हो सकते ये क्वेश्चन अगर आपने डेली वीडियोस देखी, कोई चांस ही नहीं है। इतनी बार हमने रिवाइज की है कि टिप्स पे बच्चों को अब याद हो गए होंगे अगर डेली वीडियोस देखी हैं। आगे बोलते हैं 138 में बोलते हैं who were the oldest inhabitants of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश के सबसे जो प्राचीनतम निवासी हैं वो कौन थे? बहुत बार पढ़ा है कि कोल, कोल ट्राइब ओल्डेस्ट है यहाँ की। ऑप्शन ए सही आंसर है। ओल्डेस्ट जो प्राचीनतम निवासी हैं वो कोल्स हैं। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। 139 में क्या बोलते हैं? बोलते हैं where is the Pushkar lake situated. तो पुष्कर लेक कहाँ पर स्थित है? पुष्कर झील राजस्थान की जब भी बात हुई है मैंने आपको बताया है। इससे पहले मॉर्निंग सेशन में हमने पढ़ा था कि राजस्थान एरिया वाइज जो है वो सबसे बड़ा स्टेट है इंडिया का, तो वो भी क्वेश्चन exam में पूछा गया था। ये राजस्थान का दूसरा क्वेश्चन हो गया। बोलते हैं where is the world's highest plateau situated. तो बोलते हैं कि विश्व का सबसे ऊंचा पठार कहाँ स्थित है? ऊंचा पठार है तिब्बत का पठार, तिब्बत प्लेट्यू। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। तिब्बत प्लेट्यू ध्यान रखना है।
इसको जो है वो रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। 140 के बाद 141 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो सार्क की स्थापना 1985 में हुई थी, ऑप्शन सी सही आंसर है। सार्क का पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है South Asian Association for Regional Cooperation. ये भी क्वेश्चन exam में पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Google is the subsidiary of which which parent company. तो गूगल की पेरेंट कंपनी कंपनी बतानी है कौन सी? तो गूगल की जो पेरेंट कंपनी है वो अल्फ़ाबेट है, ऑप्शन बी अल्फ़ाबेट आईएनसी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। ये गूगल की पेरेंट कंपनी जो है वो है। ये ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाता है exam में, पहले भी पूछा गया है। बोलते हैं urea is removed from the body by, तो बोलते हैं कि यूरिया को खून से अलग करता है, तो यूरिया को खून से किडनी अलग करती है, ये किडनी का काम है, गुर्दे, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 144 क्वेश्चन, बोलते हैं Irani cup is associated with, अभी कल परसों की वीडियो उठा के देखिए, वहाँ पर हमने स्पेशली टेट के लिए डिस्कस किया था ईरानी कप जो है वो किससे संबंधित है, क्रिकेट से संबंधित है, ऑप्शन डी सही आंसर है। आप देखिए डेली वीडियोस देख रहे हैं तो डेफिनेटली टेट जैसा छोटा exam तो आप ऐसे ही क्वालिफाई कर लेंगे चलते फिरते, ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी एटलीस्ट जीके के लिए आपको कहीं पर भी। 145 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं the name Ebola in Ebola virus has been taken from, तो बोलते हैं कि इबोला वायरस का नाम इबोला किस के नाम पर जो है वो रखा गया है? तो इबोला नाम नदी के नाम पर है, ऑप्शन बी सही आंसर। अ रिवर एक नदी के नाम पर है। आपने ध्यान रखना है कि Ebola DRC Democratic Republic of Congo country जो है ना, वहाँ पर एक सहायक नदी है ये, वहाँ से ही इसका नाम जो था वो पड़ा था। 146 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Pearl Harbor in is a navy airport of which country, तो बोलते हैं पर्ल हार्बर जो है वो नौसैनिक अड्डा है, ये किस कंट्री का है? यूनाइटेड स्टेट का है, ऑब्वियस ही बात है, ऑप्शन सी बहुत बार न्यूज़ में रहता है। बोलते हैं where is Christmas festival celebrated in summer, basic NCERT का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में भी एमसीक्यू में शायद ये क्वेश्चन डाला हुआ है। तो ये ऑस्ट्रेलिया का जो है ये समर फेस्टिवल क्रिसमस जो है वो ऑस्ट्रेलिया में समर्स डेज में मनाई जाती है। 148 में बोलते हैं who won the inaugural women यहाँ पर है जो आपको नहीं दिखाई दे रहा, under 19 T twenty world cup, तो बोलते हैं प्रथम महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता? तो ये जीता गया अपना देश भारत महान है जो ऑप्शन डी इंडिया के द्वारा जो था वो जीता गया, ये आपने ध्यान यहाँ से रख लेना है। 148 देख लिया। इसके अलावा 49 नंबर क्वेश्चन में पूछा गया था कि पहाड़ी भाषा जो है वो उसकी स्क्रिप्ट क्या है, पहाड़ी भाषा की लिपि बतानी थी। ऑप्शन में दिया गया था आपके पास टांकरी, तो टांकरी ही जो है वो पहाड़ी भाषा की स्क्रिप्ट है, ये आपने ध्यान रखना है। इसके अलावा उससे अगला क्वेश्चन जो था वो उसमें पूछा गया था rice rice cultivation is associated with which Harappan site की चावल की खेती जो है वो किस हड़प्पन स्थल से जो है वो संबंधित है। तो राइस कल्टीवेशन जो है वो लोथल, लोथल एक साइट है, लोथल साइट से जो है ये जुड़ी हुई है। लोथल साइट जो है वो कौन से इंडियन स्टेट में पड़ती है? तो ये गुजरात स्टेट में जो है वो पड़ती है।
तो ये हमने डिस्कस कर लिया। बाकी देखो TELEGRAM पर तो ज़रूर ज्वाइन कर लें, अगर जो भी अपडेट आने वाले इस मई की है वो सारी आपको मिलती रहे। तो टेट पर जो TELEGRAM है वहाँ पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। आने वाली हर एक अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाती है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.